प्रिष्ट सत्तर स्पीती में बारिश स्पीती हिमाचल प्रदेश के लाहूल स्पीती जिले की तहसील है। लाहूल स्पीती का यह योग भी आकस्मिक ही है। इसमें बहुत योगा योग नहीं है। उंचे दर्रों और कठिन रास्तों के कारण इतिहास में कम रहा है अलंगे भूगोल यहां इतिहास का एक बड़ा कारक है अब जबकि संचार में कुछ सुधार हुआ है तब भी लाहूल स्पीती का योग प्राया वायरलेस सेट के जरिये है जो केलंग और काजा के बीच खड़कता रहता है फिर भी केलंग के बादशाह को भय लगा रहता है कि कहीं काजा का सुवेदार उसकी अवग्या तो नहीं कर रहा है कहीं बगावत तो नहीं करने वाला है लेकिन सिवाय वायरलेस सेट पर संदेश भेजने के वह कर भी क्या सकता है वसंत में भी 170 मील आना जाना कठिन है शीत में प्रायह असंभव है प्राचीन काल में शायद स्पीती भारतिय सामराज्यों का अनाम अंग रही है अब ये सामराज्ये टूटे तो यह स्वतंत्र रही है फिर मध्य युग में प्रायह लद्दाख मंडल और कभी कश्मीर मंडल कभी बुशहर मंडल कभी कुलू मंडल कभी ब्रिटिश भारत के तहत रही है तब भी प्रायह स्वायत रही है इसकी स्वायत तता भूगोल ने सिर्जी है भूगोल ही इसकी रक्षा करता है भूगोल ही इसका सनहार भी करता है पहले कभी उन राजाओं का कोई हरकारा आता था तो उसके आते जाते वह अल्प वसंत बीथ जाता था कभी कोई जोरावर सिह जैसा आता था तो स्पीती का तरीका वही था जो तुप चिलिंग गोनपा में मैंने देखा प्रिष्ट संख्या 71 जब डाइनामाइट का विस्फोट हुआ तो लाहूली हदस कर आँख बंद कर चांगमा का तना पकड या एक दूसरे को पकड कर बैठ गए जब धमाका गुजर गया तो फिर डरते डरते आँख खोल कर उठे जोरावर्सनी के आकरमण के समय स्पीती के लोग घर छोड़ कर भाग गए उसने स्पीती को और वहां के विहारों को लूटा यह अप्रतिकार शायद स्पीती की सुरक्षा की पध्धती है स्पीती में जनसंख्या लाहूल से भी कम है 1901 की 1901 की जनगणना के अनुसार 3231 रही है 1971 की जनगणना के अनुसार 7196 है इसका क्षेत रफल मुझे 1971 की जनगणना में लाहूल के साथ जोड़ कर मिला है जो 12,015 वर्ग किलोमीटर है स्पीती का अलग क्षेत रफल नहीं दिया गया है इंपीरियल गजटियर ऑक्सफोर्ड 1908 खंड 23 के अनुसार यह क्षेत रफल 2155 वर्ग मील है इस तरह स्पीती की जनसंख्या प्रती वर्ग मील 4 से भी कम है 1901 बे यह प्रती वर्ग मील 2 से भी कम थी लाहूल स्पीती का प्रशासन ब्रिटिश राज से भारत को जस्त का तस मिला अंग्रेजों को यह 1846 में कश्मीर के राजा गुलाब सिंग के जरिये मिला अंग्रेज इनके जरिये पश्चीमी तिबबत के उन वाले क्षेतर में प्रवेश चाहते थे तिबबत में अंग्रेजी समराज्य के दूरगामी हित भी थे जो भी हो 1846 में कुल्लू लाहूल स्पीती ब्रिटिश अधीनता में आए पहले सुपरिंटेंडेंट के अधीन थे फिर 1847 में वे कांगड़ा जीले में शरीक कर दिये गए लद्दाख मंडल के दिनों में भी स्पीती का शासन एक नोनो द्वारा चलाया जाता था ब्रिटिश भारत में भी कुल्लू के असिस्टेंट कमिशनर के समर्थन से यह नोनो कारे करता रहा इसका अधिकार क्षेतर केवल द्वितिय दर्जे के मजिस्ट्रेट के बराबर था लेकिन स्पीती के लोग इसे अपना राजा ही मानते थे राजा नहीं है तो दम्यन्ती जी को रानी मानते हैं इस प्रिष्ट पर कुछ वर्नन है एक वर्तमान 2002 की जन गणना के अनुसार लाहूल स्पीती का क्षेतर फल 12,210 वर किलोमेटर तथा जन संख्या 34,000 है दो स्थानिय शासक प्रिष्ट संख्या 72 1873 में स्पीती रेगुलेशन पास हुआ 1873 में स्पीती रेगुलेशन पास हुआ जिसके तहट लाहूल और स्पीती को विशेश दर्जा दिया गया ब्रिटिश भारत के अन्य कानून यहां लागु नहीं होते थे रेगुलेशन के अधीन प्रशासन के अधिकार नोनो को दिये गए जिसमें माल गुजारी इकठा करना और छोटे-छोटे फोजदारी मुकदमों का फैसला करना भी शामिल था इसके उपर के मामले वह कमिशनर के पास भेज देता था उन दिनों लाहूल स्पीती का वृतांत कांगडा जीले के अंतरगत कुलू तहसील में मिलता है स्वराज के बाद 1960 में लाहूल स्पीती पंजाब राज्य के अंतरगत एक अलग जीला बना दिया गया जिसका केंद्र केलंग में है 1966 में जब हिमाचर प्रदेश राज्य बना तो लाहूल स्पीती इसका उत्तरी छोर का जीला हो गया यह देश का सबसे अधिक दुर्गम ख्षेतर है स्पीती 31.42 और 32.69 अक्षांश उत्तर और 77.26 और 78.42 पूर्व देशांतर के बीज में स्थित है यह चारों और के उँचे उँचे पहाडों का कैदी है इन पहाडों की ओसत उँचाई 18.000 फीट है यह पहाड उसे पूरब में तिबबत, पश्चिम में लाहूल, दक्षिन में कन्नौर और उत्तर में लद्दाग से अलग करते है इसकी मुख्य घाटी इसी नाम की स्पीती नदी की घाटी है स्पीती पश्चिम हिमाले में लगभग 16,000 फिट की उँचाई से निकल कर पूरब में तिबबत में बहती है वहां से स्पीती में आती है स्पीती से बहकर पुराने रामपूर बुशहर राज्य में अब किन्नौर जीले में बहती हुई सतलुज में मिलती है मेरी इस स्पीती नदी से पृती है स्पीती में मैं सिर्फ इसी नदी को पहचानता हूँ सुनता हूं कि कोई पारा नदी भी है फिर घाटी है स्पीती के अलावा पिन की घाटी प्रसिद्ध है मान भाई से इसका किस्सा सुना है अत्यंत बीहड और वीरान है इन में से शायद स्पीती की घाटी ही आबाद है जैसी वह आबाद है वह आप देखी रहे है प्रती वर्ग मील चार से भी कम लोग बसते है अचरज यह नहीं कि इतने कम लोग क्यों है अचरज यह है कि इतने लोग भी कैसे बसे हुए है मैंने जब भी स्पीती की विपत्ती बताई है तो लोगों से यही पूछा कि आखिर तब लोग वहां रहते क्यों है आठ नौ महीने शेश दुनिया से कटे हुए हैं ठंड में ठिठूर रहे हैं सिर्फ एक फसल उगाते हैं लकडी भी नहीं है कि घर गरम रख सकें वित्ती नहीं है प्रिष्ट तिहत्तर फिर क्यों रहते हैं क्या अपने धर्म की रक्षा के लिए रहते हैं अपनी जन्म भूमी के ममत्व के कारण रहते हैं या इस मजबूरी में रहते हैं कि कहीं और जा नहीं सकते हैं कहां जाएं या फिर और बातों के साथ साथ यह सब कारण है मैं नहीं जानता मैं तो इतना ही देखता हूँ कि यहां रह रहे हैं इसलिए रह रहे हैं और कोई तर्क नहीं है तर्क से हम किसी चीज को भले ही सिद्ध कर सकें स्पीती में रहने को हम नहीं सिद्ध कर सकते लेकिन तर्क का इतना मोह क्यों? ज्यादा करके संसार और निर्वान अतर्क्य है तर्क के परे है स्पीती नदी के साथ साथ मेरा थोड़ा परिजय स्पीती के पहाडों का भी है स्पीती के पहाड लाहुल से ज्यादा उँजे, नंगे और भव्वे है इनके सिरों पर स्पीती के नर नारियों का आर्तनाद जमा हुआ है शिव का अटहास नहीं, हिम का आर्तनाद है ठिठूरन है, गलन है, व्यथा है इस व्यथा की कथा इन पहाडों की उचाई के आंकडों में नहीं कही जा सकती फिर भी जो सुंदर्ता को इंच में मापने के अभ्यासी है वे भला पहाड को कैसे बक्ष सकते हैं वे यह जान लें कि इस पीती मध्य हिमालय की घाटी है जिसे वे हिमालय जानते हैं स्केटिंग, सौंदर्य प्रतियोगिता, आइसक्रीम और छोले भटूरे का कुल्लू मनाली, शिमला, मसूरी, नैनिताल, श्री नगर वह सब हिमालय नहीं है हिमालय का तलुआ है शिवालिक या पीर पंचाल या ऐसा ही कुछ उसका नाम है यह तलहटी है रोहतांग जोत के पार मध्य हिमालय है इसमें ही लाहूल स्पीती की घाटियां है इन घाटियों की आउसत उचाई ना पी गई है श्री कनिंगम के अनुसार लाहूल की समुद्र सता से उचाई 10,535 फीट है स्पीती की 12,986 फीट है यानि लगभग 13,000 फीट तो आउसत उचाई है मध्य हिमालय की जो श्रीणियां स्पीती को घेरे वे हैं उनमें से जो उत्तर में हैं उसे बरालाचा श्रीणियों का विस्तार समझें बरालाचा दर्रे की उचाई का अनुवान 16,221 फीट से लगा कर 16,500 फीट का लगाया गया है इस परवत श्रीणियों में दो चोटियों की उचाई 21,000 फीट से अधिक है प्रिष्ट संख्या 74 दक्षिन में जो श्रीणि है वह माने श्रीणि कहलाती है इसका क्या अर्थ है कहीं यह बौधों के माने मंत्र के नाम पर तो नहीं है ओम मनी पद में हूं इनका बीज मंत्र है इसका बड़ा महातम में है इसे संक्षेप में माने कहते हैं कहीं इस श्रीणि का नाम इस माने के नाम पर तो नहीं है अगर नहीं है तो करने जैसा है यहां इन पहाडियों में माने का इतना जाप हुआ है कि यह नाम उन श्रेणियों को दे डालना ही सहज है इंपीरियल गजेटियर में माने श्रेणी की उचाई 21,646 फीट बताई गई है यह तो इस श्रेणी की किसी चोटी की उचाई होगी पूरी श्रेणी की उचाई तो एक नहीं होगी इन में जो चोटी चोटी चोटीयां है उनकी उचाई भी 17,000 फीट से अधिक है कई गाउं समुद्र की सता से 13,000 फीट से उचे बसे हैं एक या दो 14,000 फीट की उचाई पर है यह मध्य हिमाले है इसमें स्पीती स्थित है इसके पार वाहिय हिमाले दिखता है इसकी चोटी 23,000 फीट उची बताई जाती है इसमें कई चोटीयां 20,000 फीट से भी अधिक उची है मैं उचाई के माप के चक्र में नहीं हूँ ना इन से होड लगाने के पक्ष में हूँ वह एक बार लोसर में जो कर लिया सो बस है इन उचाईयों से होड लगाना मृत्यु है हाँ कभी कभी उनका मान मर्दन करना मर्द और आउरत की शान है मैं सोचता हूँ कि देश और दुनिया के मैदानों से और पहाडों से युवक युवतियां आएं और पहले तो स्वयम अपने अहंकार को गलाएं फिर चोटियों के अहंकार को चूर करें उस आनन्द का अनुभाव करें जो साहस और कुवत से यववन में ही प्राप्त होता है अहंकार का ही मामला नहीं है ये माने की चोटियां बुढ़े लामाओं के जाप से उदास हो गई है युवक युवतियां किलोल कर लें तो यह भी हर्शित हो अभी तो इन पर स्पीती का आर्थ नाद जमा हुआ है वह इस युवा अटहास की गर्मी से कुछ तो पिघले यह एक युवा निमंत्रन है यहां नीचे ओम मनी पदमे हूं का अर्श दिया गया है यह ध्वनी मंत्र है जो ध्यान साधना के लिए प्रयुक तो होता है बोधी सत्व आर्य अवलोकी तेश्वर ने इस मंत्र का सबसे पहले उच्चारण किया था इसके उच्चारण से करुणा की उत्पत्ती होती है प्रिष्ट संख्या 75 लाहूल की तरह स्पीती में भी दो ही रित्वें होती है कहीं मैंने शड रित्वों का बखान किया है वह अभ्यास दोश के कारण है यहां जून से सितंबर तक की एक अलपकालिक वसंत रित्व है शेश वर्ष शीत रित्व होती है वसंत में जुलाई में आउसत तापमान 15 डिग्री सेंटिग्रेट और शीत में जनवरी में आउसत तापमान 8 डिग्री रिकॉर्ड किया गया है आउसत से कुछ अंदाज नहीं लगता वसंत में दिन गरम होता है, रात छंडी होती है शीत में क्या होता है? इसकी कल्पना ही की जा सकती है और कभी रहकर ही देखा जा सकता है स्पीती में वसंत लाहुल से भी कम दिनों का होता है वसंत वेभी यहाँ फूल नहीं खिलते ना हरियाली आती है ना वह गंध होती है दिसंबर से घाटी में फिर बरफ पढ़ने लगती है अप्रेल मई तक रहती है, यहाँ ठंडक भी लाहूल से ज्यादा पड़ती है नदी नाले सब जम जाते हैं और तेज हवाएं चलती है मुह, हाथ और जो खुले अंग हैं उनमें जैसे शूल की तरह चुभती है स्पीती में लाहूल से कम वर्शा होती है मध्य हिमाले मानसून की पहुँच के परे है, यहाँ बर्खा बहार नहीं है कालिदास को अपने रितु संगहार में यहाँ वर्शा का तो संगहार करना ही पड़ेगा कालिदास में वर्शा का क्या ठाट है? यह वर्शा वर्णन इस प्रकार शुरू होता है जल की फुहारों से भरे बादलों के मतवाले हाथी पर चड़ा हुआ चमकती हुई विजलियों की जंडियों को फेहराता हुआ और बादलों की गरज के नगाडे बजाता हुआ यह कामी जनों का प्रीए पावस राजाओं का सा ठाट बाट बनाकर आप हूँचा यह पावस यहां नहीं पहुँचता है कालिदास की वर्षा की शोभा विंध्याचल में है हिमालय की इन मध्य की घाटियों में नहीं है मैं नहीं जानता कि इसका लालित्य लाहूल स्पीती के नर नारी समझ भी पाएंगे या नहीं वर्षा उनके संबेदन का अंग नहीं है वह जानते नहीं है कि बरसात में नदियां बहती है बादल बरसते, मस्त हाथी चिंगारते हैं, जंगल हरे भरे हो जाते हैं अपने प्यारों से बिछिडी हुई स्ट्रियां रोती कलपती हैं, मोर नाचते हैं और बंदर चुप मार कर गुफाओं में जाचिपते हैं अगर कालिदास यहां आकर कहें कि अपने बहुत से सुन्दर गुणों से सुहानी लगने वाली स्त्रियों का जीख हिलाने वाली पेडों की टहनियों और बेलों की सच्ची सखी तथा सभी जीवों का प्राण बनी हुई वर्षा रितू आपके मन की सब साधें पूरी करें तो शायद स्पीती के नर नारी यही पूछेंगे कि यह देवता काउन है? कहां रहता है? यहां क्यों नहीं आता? स्पीती में कभी-कभी बारिश होती है वर्षा रितू यहां मन की साध पूरी नहीं करती धर्ती सूखी, ठंडी और वंध्या रहती है स्पीती में साल में एक फसल होती है मुख्य फसले हैं, दो किसम का जव, गेहू, मटर और सरसू इसमें भी जव मुख्य है स्पीती में एसी भूमी बहुत है जो खेती के लायक बनाई जा सकती है शर्त इतनी है कि इसके लिए स्पीती में जल उली चा जाए या फिर पानी का कोई और स्रोत पहुचाया जाए स्पीती में कोई फल नहीं होता मटर और सरसों छोड़ कर कोई सबजी नहीं होती शायद उचाई, वायू मंडल के दबाव में कमी ठंड की अधिकता, वर्षा की कमी वगेरा के कारण यहां पेड नहीं होते इसलिए स्पीती, विशेशकर, नंगी और वीरान है वर्षा यहां एक घटना है एक सुखद संयोग है हम काजा के डाक बंगले में सो रहे थे तो लगा कि कोई खिर्की खड़का रहा है आधी रात का भी पिछला पहर है इस तमय कौन है लैंप की लव तेजगी, खिर्की का पल्ला खोला तो तेज हवा का जोंका मुह और हाथ को जैसे छीलने लगा मैंने पल्ला भीडा दिया उसकी आण से देखने लगा देखा कि बारिश हो रही थी मैं उसे देख नहीं रहा था सुन रहा था अंधेरा, ठंड और हवा का जोंका आ रहा था जैसे बरफ का अंश लिये तूशार जैसी बूंदें पर रही थी जैसे नगाडे पर थाप पर रही थी दुंग छेन को हवा बजा रही थी महाशंख की ध्वनी घाटी में तैर रही थी स्पीती की घाटी में वर्षा हो रही थी कमरे में ठंड बढ़ रही थी मैं बिस्तर पर पड़ा-पड़ा मालुम नहीं कब सो गया सुबह उठा चाय पीते पीते सुना कि स्पीती के लोग कह रहे हैं हमारी यात्रा शुब है स्पीती में बहुत दिनों के बाद बारिश हुई है अभ्यास पाठ के साथ एक, इतिहास में स्पीती का वर्णन नहीं मिलता क्यों? दो, स्पीती के लोग जीवन यापन के लिए किन कठीनाईयों का सामना करते हैं तीन, लेखक माने श्रेणी का नाम बाउधों के माने मंत्र के नाम पर करने के पक्ष में क्यों है? चार, ये माने की चोटियां बूढे लामाओं के जाब से उदास हो गई हैं इस पंक्ती के माध्यम से लेखक ने युवा वर्ग से क्या आगरह किया है? पांच, वर्षा यहां एक घटना है एक सुखद संयोग है लेखक ने ऐसा क्यों कहा है? छे, स्पीती अन्य पर्वतिये स्थलों से किस प्रकार भिन्न है? पाठ के आसपास एक, स्पीती में बारिष का वर्णन एक अलग तरीके से किया गया है आप अपने यहां होने वाली बारिष का वर्णन कीजिये दो, स्पीती के लोगों और मैदानी भागों में रहने वाले लोगों के जीवन की तुलना कीजिये किन का जीवन आपको ज्यादा अच्छा लगता है और क्यों प्रिष्ट 78 3. स्पीती में बारिश एक यात्रा वृतांत है इसने यात्रा के दौरान किये गए अनुभवों यात्रा स्थल से जुड़ी हुई विभिन जानकारियों का बारिकी से वर्णन किया गया है आप भी अपनी किसी यात्रा का वर्णन लगभग 200 शब्दों में कीजिए 4. लेखक ने स्पीती की यात्रा लगभग 30 वर्ष पहले की थी इन 30 वर्षों में क्या स्पीती में कुछ परिवर्टन आया है? जाने, सोचें और लिखें भाशा की बात एक, पाठ में से दिये गए अनुछेद और बलकी जैसे ही, वैसे ही, मानो, ऐसे शब्दों का प्रयोग करते हुए उसे दुबारा लिखिये लैंप की लो तेज की खिड़की का पल्ला खोला तो तेज हवा का जोंका मुह और हाथ को जैसे छीलने लगा मैंने पल्ला भिरा दिया उसकी आर से देखने लगा देखा कि बारिश हो रही थी मैं उसे देखने ही रहा था सुन रहा था अंधेरा ठंड और हवा का जोंका आ रहा था जैसे बरफ का अंश लिए तुशार जैसी बूंदें पड़ रही थी शब्द छवी अलंग यानि जिसे लांगा या पार किया न जा सके स्वायत अर्थात स्वतंत्र अतर्क्य यानि तर्क नक करने योग्य आर्तनाद यानि दर्द भरी आवाज स्वर में दुख का ग्यापन या सहायता की पुकार पीर पंचाल यानि एक पर्वत श्रिंखला महातम में अर्थात महिमा या गवरव कूवत यानि बल या शक्ती शड रितुएं अर्थात छह रितुएं वसंत ग्रिश्म वर्षा शरद शिशिर और हेमंत तुशार यानि हिम या बरफ दुंग छेन यानि एक तरह का वाद्दे यंत्र महाशंख जिसे फूँक मार कर बजाया जाता है कर दキज सकार माश बाल कर सक व सकी होगी.